हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे, how to conduct MAKAUT even semester exam. Online में होगा या ऑफलाइन में होगा, MCQ मोड में होगा या Pen & Paper Mode में होगा, जैसे कि बैकलॉग एग्जाम का हुआ था कुछ दिन पहले, ओके, वैसे होगा। सो, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा था इस टॉपिक के ऊपर, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहता हूँ। इस टॉपिक के ऊपर अभी तक कोई फिक्स नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट में पब्लिश नहीं हुआ है, बट मेरे पास कुछ इन्फॉर्मेशन है, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ओके, एंड जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ऐसे ही आप लोगों का एग्जामिनेशन होने वाला है। ओके, एंड शायद आप लोग जानते हो MAKAUT की तरफ से ऑफिशियली अपडेट आ गया एग्जामिनेशन के ऊपर, तो examination form fill up start हो रहा है 26 July to 31 July for intermediate students and 29 June to 14 July for final year student. और आप लोगों का Even Semester Exam स्टार्ट होने वाला है 9th August to 21 August for intermediate student and 13 July to 20 July for final year student. Okay, so first question, online exam होगा या Offline Exam होगा? तो Online Exam होगा, ऑफलाइन का कोई चांस ही नहीं है, क्योंकि इस पेंडेमिक सिचुएशन में ऑफलाइन का कोई चांस ही नहीं है, Offline Exam नहीं होगा, ऑनलाइन ही होगा। एंड फाइनल ईयर स्टूडेंट का जो 13 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है, टाइम भी बहुत कम है, इसमें ऑफलाइन पॉसिबल ही नहीं है, सो Online Exam होगा। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, अगर Online Exam होता है तो क्या MCQ टाइप में होगा, और जो कुछ दिन पहले बैकलॉग स्टूडेंट का Pen & Paper Mode में एग्जाम हुआ वैसे होगा, तो कैसे होगा, MCQ या Pen & Paper Mode? Okay, so इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले मैं आप लोगों के साथ कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर लेता हूँ। फर्स्ट पॉइंट है, आपके कॉलेज में C A one and C A two किस मोड में हुआ, MCQ मोड में हुआ या Pen & Paper Mode में हुआ? तो लगभग सारे कॉलेज में MCQ मोड ही एग्जाम हुआ है। ओके, मेरे भी कॉलेज में MCQ मोड में हुआ है एंड आपके कॉलेज में शायद MCQ मोड में ही हुआ है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। ओके, सो अगर सारे कॉलेजेस में MCQ type C A one, C A two, C A three and C A four exam होता है तो डेफिनेटली Even Semester Exam भी MCQ ही होगा ऑनलाइन, ठीक है, ये डेफिनेटली होगा। Next, no early notice about how to conduct even semester examination. तो आप लोग जानते हो हमारा जो ऑड सेमेस्टर हुआ था वो ऑनलाइन MCQ हुआ था, तो वो अगर चेंज करता है इवन सेमेस्टर में तो नोटिस तो अभी तक आ जाना चाहिए था इसके ऊपर कि मोड चेंज हो रहा है, अभी Pen & Paper Mode में होगा, ताकि हम लोग को प्रिपरेशन करने में टाइम मिले, क्योंकि हम लोग को पता है और सेमेस्टर में ऑनलाइन MCQ मोड में ही एग्जाम हुआ, तो वो अगर चेंज करता है तो थोड़ा तो प्रिपरेशन पहले से हम लोग को रखना होगा ना, कि अगर Pen & Paper में हो जाए तो Pen & Paper Mode कहाँ है एंड MCQ मोड कहाँ है, पूरा डिफरेंट है, दोनों ही डिफरेंट है। MCQ मोड में अगर प्रिपरेशन लेते हैं तो ये डिफरेंट हो गया एक, और अगर Pen & Paper Mode में करता है तो ये भी एक डिफरेंट हो गया, ये थ्योरी एग्जाम हो गया। ओके, तो theory exam and MCQ exam दोनों में बहुत डिफरेंट है। तो ये अगर चेंज करता था ना तो 2 मंथ पहले या 3 मंथ पहले या सेमेस्टर स्टार्ट होने से ही पहले बोल दिया था कि अभी तुम लोग का Pen & Paper Mode में होगा, तो अभी ऐसे ही प्रिपरेशन स्टार्ट कर लो। बट ऐसा कोई नोटिस अभी तक पब्लिश नहीं हुआ है। अभी बात कर लेते हैं बैकलॉग में Pen & Paper Mode में एग्जाम क्यों हुआ, तो वो 2019 का एग्जाम था और वो Pen & Paper में ही हुआ था, तो इसीलिए बैकलॉग जो एग्जाम हुआ था वो Pen & Paper में ही लेना पड़ा। ओके, वो MCQ इसीलिए नहीं लिया क्योंकि 2019 का वो एग्जाम था और वो Pen & Paper Mode में हुआ था, इसीलिए MAKAUT उसको Pen & Paper Mode में ऑनलाइन ही ले लिया। Okay, so overall CA exam भी ऑनलाइन ही हो रहा है और अगर मोड चेंज होता था तो पहले ही MAKAUT के ओर से अपडेट आ जाता था, बट अभी तक स्टिल अपडेट नहीं आया। सो odd semester online MCQ exam हुआ था तो ये भी Online MCQ ही होगा, कोई चेंजेस नहीं होगा। बट एक छोटा सा चेंजेस हो सकता है, वो क्या है, इन्विजिलेटर चेंज हो जाएगा। पहले जो सेमेस्टर में इन्विजिलेटर इंडिविजुअली था, यानी MAKAUT का स्टाफ ही था, बट इस बार क्या होगा, इस बार कॉलेज स्टाफ हो जाएगा, यानी हम लोग का कॉलेज का फैकल्टी ही इन्विजिलेटर होगा, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, सेम फीलिंग्स आएगा, बट इन्विजिलेटर कॉलेज का फैकल्टी ही रहेगा। ओके, ये छोटा सा चेंजेस हो सकता है, ठीक है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, 13 जुलाई से फाइनल ईयर स्टूडेंट का एग्जाम होने वाला है, तो टाइम बहुत कम है। इस टाइम में अगर मोड चेंज कर देता है तो प्रॉब्लम हो जाएगा। ओके, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट को पता है कि MCQ ही हो, MCQ का प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दिया है, तो अभी अगर मोड चेंज करता है तो कैसे Pen & Paper Mode का प्रिपरेशन स्टार्ट करे, अगर करता है भी तो बैकलॉग आ जाएगा। ओके, तो एक बहुत ही प्रॉब्लम हो जाएगा अगर ये मोड चेंज होता है, MCQ to Pen & Paper Mode change होता है तो प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि टाइम बहुत कम है। ओके, फाइनल ईयर वालों स्टूडेंट के लिए तो टाइम बहुत ही कम है, और जो हमारे जो इंटरमीडिएट स्टूडेंट हैं उन लोगों के पास 1 मंथ 20 डेज है अप्रॉक्स। तो 1 मंथ 20 डेज के अंदर कैसे प्रिपरेशन को हाई किया करे अगर मोड चेंज होता है। ओके, तो एक फिक्स्ड मैं बता देता हूँ आप लोगों को, Online MCQ test ही होगा। ओके, अभी कोई ऑफलाइन में नहीं होगा and paper and pen and paper mode में नहीं होगा, Online MCQ test ही होगा, बट छोटा सा चेंजेस होगा। और जो इन्विजिलेटर होगा वो हमारे कॉलेज फैकल्टी होगा, एंड जो MCQ टाइप जो क्वेश्चन होगा वो सेम रहेगा, कोई चेंजेस नहीं होगा। MCQ टाइप जो क्वेश्चन टाइप होगा वो टोटल 50 क्वेश्चन होगा, 30 क्वेश्चन 1 मार्क्स का 30 मार्क्स, 20 क्वेश्चन 2 मार्क्स का 40 मार्क्स, टोटल 70 मार्क्स। ओके, वैसे ही होगा जैसे पहले हुआ था, कोई चेंजेस नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, मैंने जस्ट जो थोड़ा सा पॉइंट है मैंने शेयर किया, अगर चेंजेस होता है तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, तो मे बी चेंजेस नहीं करेगा, इसके ऊपर फिक्स नोटिफिकेशन आ जाएगा। ओके, एंड अगर चेंजेस होता था तो मे बी अब तक नोटिफिकेशन आ जाता था, बट अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, तो मोड चेंज नहीं होगा, MCQ टाइप Online Exam ही होगा। एंड जो मैंने बताया type of question, type of question ऐसे ही रहेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट छोटा सा चेंजेस हो सकता है, वो इन्विजिलेटर है, कॉलेज फैकल्टी हो सकता है। ओके, तो यही था पूरा अपडेट। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक एंड सब्सक्राइब करके जाना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।